हेलो एवरीवन, ये वीडियो कोई लेक्चर वीडियो नहीं है। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि मुझे एक कमेंट्स किया गया है, उस कमेंट के रिप्लाई देने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। ये कमेंट किया है रमशा खान ने। तो रमशा, I hope कि मैं आपका जो नाम है वो सही से प्रोनाउंस कर पा रहा हूँ और या आपका नाम रमशा है, I hope कि मैं आपका जो नाम है वो सही से प्रोनाउंस कर पा रहा हूँ। तो सबसे पहले Ramsha, thank you very much, आपने जो कमेंट किया, आपका कमेंट मुझे बहुत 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 ज़्यादा अच्छा लगा, बहुत ज़्यादा मोटिवेटिंग भी था। आ, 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 लेकिन आ, आज की इस वीडियो में मैं आपके जो सवाल किया है आपने कमेंट्स में, उसका रिप्लाई देने के लिए मैं ये वीडियो जो है बना रहा हूँ। आपका कमेंट्स पढ़ के मुझे जो लगा, आपने बेसिकली दो क्वेश्चंस पूछे हैं। एक क्वेश्चन आपने ये पूछा है, क्या क्या मैं इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों को एक साथ पढ़ा सकता हूँ? और दूसरा क्वेश्चन आपने ये पूछा है कि क्या 2025 तक ये जो सिलेबस है ये कंप्लीट हो जाएगा, राइट? ये दो क्वेश्चंस आपने पूछे हैं। इस दो क्वेश्चंस के आंसर करने से पहले मैं आपको एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखिए, ताकि जो मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ वो आप अच्छे से समझ जाएं, ठीक है? I hope कि इस वीडियो के एंड तक मैं जो आपको कहने की कोशिश कर रहा हूँ वो आप समझ जाएंगे। तो सबसे पहले मैं यही कहूँगा कि I am really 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 very sorry कि मैं इलेवेंथ और ट्वेल्थ को दोनों को एक साथ नहीं पढ़ा सकता। और ये जो बैच अभी चल रहा है ये मतलब फोकस्ड है NEET 2026 के लिए, ना कि NEET 2025 के लिए। तो पूरा जो सिलेबस कवर होगा वो NEET 2026 से पहले कवर होगा, ना कि NEET 2025 से पहले। I am really very sorry कि आपने जो दो चीज़ें पूछा था उसको मैंने फुलफिल नहीं कर पाया। मैं I am really very sorry for that. लेकिन मैं फिर से आपसे ये कहूँगा कि इस वीडियो को पूरा देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि आ, क्या प्रॉब्लम है, राइट, इसको कंप्लीट करने में, या इसको क्यों मैं इलेवन ट्वेल्व को एक साथ नहीं कर सकता, या क्यों मैं NEET 2026 को ही फोकस कर रहा हूँ। तो इस वीडियो के एंड तक आपको पता चल जाएगा। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ कि आ, सबसे पहला जो पॉइंट है कि इससे पहले मैंने आज तक कभी टीचिंग नहीं किया था, कभी नहीं किया था। ये मेरा फर्स्ट ईयर ऑफ टीचिंग है। इससे पहले मैंने कभी भी बोर्ड पे आके इस टाइप के लेक्चर्स नहीं दिए थे। हाँ, मैंने कॉलेज में थोड़ा बहुत लेक्चर्स मैंने दिया था और because वो एक सेशन था उसकी वजह से मुझे देना पड़ा था। अदरवाइज़ पूरा एक एग्ज़ाम को फोकस्ड करके जो लेक्चर देना ये मैंने कभी नहीं किया। हालांकि बहुत सारे मेरे आस पड़ोस के जितने भी जूनियर्स हैं या मेरे स्कूल्स के जितने जूनियर्स हैं, स्कूल के, वो मेरे से डाउट पूछते थे और मैं उसको डाउट बताता था, ऑब्वियसली बात है। लेकिन कभी ऐसे फोकस्ड वे में कभी लेक्चर कभी नहीं दिया। तो ये मेरा फर्स्ट ईयर ऑफ टीचिंग है। तो जब मैंने इस चैनल को स्टार्ट किया था तो बहुत सारे डाउट्स मेरे मन में थे कि क्या मैं पढ़ा पाऊँगा, क्या मैं जो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ वो समझा पाऊँगा स्टूडेंट को, क्या अच्छा लगेगा मेरा वीडियो। क्योंकि अगर आप देखेंगे तो मतलब आज जितने भी इस वीडियोस आपको देखेंगे मैक्सिमम थर्टी, मतलब यही मतलब एक टेंडेंसी चल रही है कि जितना जल्दी हो सके चैप्टर को ख़त्म करो, थर्टी मिनट्स के अंदर, एक घंटे के अंदर, डेढ़ घंटे के अंदर। लेकिन एट the same time अगर हम मेरे लेक्चर्स को देखेंगे तो मेरे लेक्चर्स बहुत सारे लेक्चर्स मिला के एक चैप्टर ख़त्म होता है और एक एक लेक्चर ऑलमोस्ट एक घंटा सवा घंटे का होता है। तो मेरे मन में ये भी डाउट था कि इतना लंबा लंबा लेक्चर कोई देखेगा कि नहीं देखेगा, लेकिन फिर भी मैंने इतना बड़ा लंबा लेक्चर बनाया क्योंकि मुझे उससे सेटिस्फैक्शन मिलता है कि मैं सिर्फ ये नहीं चाहता कि मैं यहाँ पे आऊँ और बोर्ड पे सिर्फ और सिर्फ N C E R T के जितनी लाइन्स है उसको लिखा के निकल जाऊँ। मेरा काम है N C E R T के लाइन को लिखना, हर एक लाइन को डिकोड करना, हर एक लाइन के पीछे का कॉन्सेप्ट आपको बताना, ये मेरा काम है। तो ये सारे बहुत सारे डाउट्स थे मेरे मन में, तो इसी वजह से मैंने फोकस किया कि देखो एक साल, एक साल के अंदर मैं पूरा सिलेबस कवर नहीं कर सकता। अगर एक साल में पूरा सिलेबस कवर करने जाऊंगा तो बहुत सारी चीज़ें मुझसे छूट जाएगी। तो इसी वजह से मेरा फोकस दो साल के ऊपर रहा कि दो साल मतलब मैं NEET 2026 को टारगेट करूंगा और NEET 2026 के अकॉर्डिंग मैं पढ़ाऊंगा। इसी वजह से मैंने NEET 2026 को टारगेट किया और इसी वजह से इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों को मैं एक साथ नहीं पढ़ाता हूँ, इसी वजह से क्योंकि मैं ये मेरा फर्स्ट ईयर ऑफ टीचिंग है। अगर मुझे ये करना होता कि मैं फिर यहाँ पे आऊँ और N C E R T के लाइंस को सिर्फ लिखाऊँ और उसके एग्जाम्पल्स लिखाऊँ और निकल जाऊँ तो बात अलग थी, तब तो मैं इलेवेंथ ट्वेल्थ को कवर कर पाता। लेकिन मेरा काम वो नहीं है। मेरा काम है हर एक लाइन को डिकोड करना, हर एक लाइन के जो कॉन्सेप्ट है उसको आप तक पहुंचाना। क्योंकि अगर आप इस साल के नीड्स का कट ऑफ देखेंगे, मैं एक टाइम के लिए मतलब एक जस्ट फॉर एग्जाम्पल एक टाइम के लिए जो भी कंट्रोवर्सीज चल रही है उसको थोड़ा सा साइड कर दीजिए और सिर्फ और सिर्फ अगर हम कट ऑफ पे फोकस करेंगे तो इस साल कितना हाई गया कट ऑफ, राइट। तो अगर NEET में बच्चों को सिलेक्शन मिलना है तो दो चीजें करनी पड़ेंगी, या तो मेडिकल्स का सीट्स बढ़ाने पड़ेंगे या फिर आपको क्वेश्चन पेपर में थोड़ा सा कॉन्सेप्ट वाइज क्वेश्चन ज्यादा डालने पड़ेंगे, राइट। तो मेडिकल्स का सीट मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है। हाँ बढ़ेगा, हर साल बढ़ता है, थोड़ा बहुत बढ़ सकता है ज़रूर, लेकिन मुझे नहीं लगता as compare to the aspirants वो उतना ज़्यादा प्रोपोर्शनली बढ़ सकता है। तो वो क्या करेंगे, वो अगली बार से बिल्कुल कोशिश करेंगे कि कॉन्सेप्ट वाइज क्वेश्चंस वो ज़्यादा पेपर में डालने की कोशिश करेंगे।
मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वो आउट ऑफ एनसीईआरटी क्वेश्चंस देंगे, नहीं, एनसीईआरटी के अंदर के ही क्वेश्चंस देंगे, लेकिन एनसीईआरटी के जो कॉन्सेप्ट है उस लाइन का, उस कॉन्सेप्ट वो कॉन्सेप्ट पे वो लोग क्वेश्चन बनाएंगे। और मेरा काम वही है, मेरा काम सिर्फ ये नहीं है कि मैं यहाँ आऊँ और आपको एनसीईआरटी को लिखा के चला जाऊँ। मेरा काम है हर एक लाइन को अच्छे से डिकोड करना, हर एक कॉन्सेप्ट को आप तक पहुंचाना, हर एक कॉन्सेप्ट के पीछे का रीजन क्या है, ये कहाँ जाके आगे लिंक हो सकता है, ये सारी की सारी चीजें आपको बताना मेरा काम है। और इसको करने में मुझे बहुत टाइम लगता है। अगर ये मेरा सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर ऑफ टीचिंग होता तो मैं ज़रूर इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों को एक साथ कराने की कोशिश करता, लेकिन ये मेरा फर्स्ट ईयर ऑफ टीचिंग है और ये सब चीज़ें करने में मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। अगर आप मेरे लेक्चर्स को देखेंगे तो मेरे लेक्चर्स का एक पैटर्न होता है कि मैं एक लेक्चर पढ़ाता हूँ, फिर उस लेक्चर जैसे ही खत्म होता है, पर्टिकुलर एक टॉपिक खत्म होता है उसका डीपीपी दे देता हूँ, उस डीपीपी को फिर से मैं सॉल्व भी करवाता हूँ। तो इससे क्या होता है, ये एक प्रोसेस है। ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ आता हूँ, पढ़ाता हूँ, चला जाता हूँ, नहीं, ये एक पूरा का पूरा एक प्रोसेस है जिसको मैं फॉलो करता हूँ। क्योंकि मेरा काम सिर्फ सिलेबस खत्म करना नहीं है, मेरा काम सिर्फ और सिर्फ आके आपको मतलब, मतलब आके जस्ट लेक्चर देके निकल जाना नहीं है। मेरा काम है आपको चीज़ें को समझाना, कॉन्सेप्ट बताना, चीज़ों को समझाना। जब मैं डीपीपी सॉल्व करता हूं तब भी मैं बार-बार ये कहता हूं कि ये डीपीपी से NEET में क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे। हो सकता है कि एक दो आ जाए, वो अलग बात है, लेकिन ये डीपीपी का काम बस इतना ही है कि ये डीपीपी आपको एक क्विक रिवीजन में हेल्प करेगा। मान लो अगर आपको जिम्नोस्पर्म आज रिवीजन करना है तो आप क्या करोगे, एक बार जिम्नोस्पर्म को पढ़ लोगे मेरे कॉपी से और उसके बाद जिम्नोस्पर्म का डीपीपी सॉल्व कर लोगे। क्या होगा उससे, आपका थ्योरी भी हो गया, आपका आपका मतलब एमसीक्यू भी हो गया। तो क्विक रिवीजन के लिए डीपीपी बहुत ज्यादा सही है। तो ये बात मैं हर बार कहता हूं। तो मेरा काम है आपको नॉलेज पहुंचाना, राइट। और मेरा इसी वजह से मुझे थोड़ा सा लेक्चर को लेने में टाइम लगता है, लेकिन क्योंकि देखो, एक होता है कि मैं लेक्चर को अपने लिए बना रहा हूं और एक होता है मैं लेक्चर को आपके लिए बना रहा हूं। अगर मैं अप, अपने लिए लेक्चर्स को बना रहा हूं तो वो अलग बात है, लेकिन जब मैं आपके लिए ये लेक्चर्स को बनाता हूं तो मुझे बहुत सारी चीज़ों को ख्याल रखना पड़ता है कि क्या कौन सी कौन सी चीज़ें हैं जो आपको ज़रूरत है, कौन सी कौन सी चीज़ें हैं जो एनसीईआरटी के रिलेटेड है। आप ऐसे बहुत सारे मेरे लेक्चर्स अगर देखेंगे तो ऐसे बहुत सारे मैंने चीज़ें पढ़ाई है जो एनसीईआरटी में नहीं है, लेकिन मैंने पढ़ाया है। क्यों पढ़ाया है? क्या वो एक्स्ट्रा है? नहीं, वो एनसीईआरटी का जो लाइन है उसके कॉन्सेप्ट को मजबूत करने के लिए मैंने वो चीज़ पढ़ाई। ऐसा नहीं है कि ऐसे ही पढ़ा दिया, नो, बस उस कॉन्सेप्ट को मजबूत करने के लिए मैंने वो चीज़ पढ़ाई आपको।
तो ये सब चीज़ें करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, राइट। तो मुझे हर बार देखना पड़ना पड़ता है कि ये कॉन्सेप्ट क्या एनसीईआरटी बेस्ड है, क्या मैं बहुत ज़्यादा एनसीईआरटी से डेविएट तो नहीं हो रहा हूँ, क्या ये जो मैं कंटेंट आपको दे रहा हूँ ये आपके कितने इफेक्टिव या हेल्पफुल हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें सोचने के बाद, समझने के बाद, उसके बाद मैं आके कोई लेक्चर दे पाता हूँ। तो इसी वजह से मैं मुझे थोड़ा सा टाइम लगता है। अगर ये मेरा सेकेंड या थर्ड ईयर होता तो ऑब्वियसली बात है कि मैं ज़रूर कोशिश करता इलेवन ट्वेल्व को एक साथ करने के लिए। लेकिन अगर मैं अभी इलेवन ट्वेल्व को एक साथ करने जाऊंगा ना, तो क्या होगा कि चीज़ें गड़बड़ ज़्यादा हो जाएगी, मतलब ये चीटिंग हो जाएगा एक तरफ का, अगर मैं कहूँ तो। ये आपके साथ भी चीटिंग होगा, ये मेरे साथ भी चीटिंग होगा। आपके क्या साथ क्या चीटिंग होगा कि देखो मेरे दिमाग में क्या चलेगा कि एक साल के अंदर अंदर मुझे इलेवन ट्वेल्व खत्म करना है, करना है, तो मैं क्या करूंगा, आऊंगा बोर्ड पे एनसीईआरटी को पढ़ाऊंगा, निकल जाऊंगा। तो आपके साथ क्या चीटिंग हुई कि मैं ऐसे एनसीईआरटी को तो पढ़ा दिया, लेकिन एनसीईआरटी के कॉन्सेप्ट को बहुत ज्यादा डिकोड नहीं कर पाया। क्यों? मेरे दिमाग में वही चल रहा है कि मुझे जल्दी से जल्दी सिलेबस खत्म करना है। तो ये हुआ आपके साथ चीटिंग। अब मेरे साथ चीटिंग क्या हुआ? मेरे साथ चीटिंग ये हो गया कि मेरे अंदर क्वाल मतलब मेरे अंदर पोटेंशियल था कि मैं अच्छा पढ़ा सकता हूँ, मैं और भी ज़्यादा अच्छा कंटेंट आपको प्रोवाइड कर सकता हूँ और चीज़ों को बेटर वे में आपको अंडरस्टैंड करावा सकता हूँ, लेकिन मैंने वो नहीं किया। तो ये मेरे साथ चीटिंग हो गया एज अ टीचर। तो मैं ना तो आपके साथ कोई चीटिंग करना चाहता हूँ, ना मैं खुद के साथ कोई चीटिंग करना चाहता हूँ। इसी वजह से मैं चीज़ों को आराम आराम से समझ समझ के आगे बढ़ना चाहता हूँ। इसी वजह से मैंने NEET 2026 को फोकस किया, ना कि NEET 2025 को। और अगर आप मेरे लेक्चर्स को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि मेरे लेक्चर्स में सिर्फ और सिर्फ मैं यहाँ आके बोर्ड वर्क करके नहीं जाता हूँ, उसके साथ साथ जो चीज़ें पॉसिबल होती है वो हर एक चीज़ का मैं प्रैक्टिकल भी डेमोन्स्ट्रेट करता हूँ। क्यों करता हूँ प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेट? जैसे कि अगर आप मॉर्फोलॉजी का अभी जो चैप्टर चल रहा है मॉर्फोलॉजी, उसका अगर लेक्चर वन देखेंगे तो उस लेक्चर वन में मैंने बोर्ड में डायग्राम ड्रॉ किया था, फुल एक प्लांट का रूट था, स्टेम था, लीफ था, node, internode and androecium, gynoecium, हर एक चीज ड्रॉ किया था मैंने। तो मुझे क्या जरूरत थी कि एक फुल प्लांट लाके चीजों को डिकोड करके, मतलब डाइसेक्ट करके आपको दिखाने की क्या जरूरत थी मुझे? क्या इस तरह से पढ़ने से आपको पूरी जिंदगी याद रह जाएगी चीजें? The answer is no. आपको फिर भी रिवाइज करना पड़ेगा। तो आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि सर अगर फिर से मुझे रिवाइज ही करना है तो मैं क्यों इसको, मतलब इसको डाइसेक्ट करके क्यों टाइम वेस्ट करूं? मैं ये इसलिए करता हूं कि मैं आपको ये सिखाना चाहता हूं कि पढ़ाई कैसे की जाती है। मेरा काम एज ए टीचर ये नहीं है कि आपको सिर्फ ये सिखाना कि बेटा पढ़ लो, एमसीक्यू सॉल्व करो, एग्जाम पैटर्न मतलब बोर्ड्स के पेपर सॉल्व करो और एग्जाम दो, नंबर लो, निकल, मतलब आगे बढ़ो। मेरा काम ये नहीं है। मेरा काम आपको सिखाना कि पढ़ाई कैसे की जाती है, और वो मैं सिखाने आया है वहाँ पे, राइट। मेरा काम वो है कि आपको ये सिखाना कि पढ़ा कैसे जाता है।
चीज़ों को समझा कैसे जाता है। बहुत सारे ऐसे मेरे जूनियर्स हैं जो आके मुझे बोलते हैं कि भैया कि पढ़ाई में मन नहीं लग रहा, पढ़ाई इंटरेस्टिंग नहीं रही। तो दुनिया वाले क्या बोलते हैं उनको? दुनिया वाले उनको बोलते हैं यार ये तो फोकस नहीं है, इसमें एम नहीं है कोई ज़िंदगी में, ये तो मतलब ऐसे ही ऐसे ही बहाने बनाता है। मैं कहता हूँ कि नहीं, ये सारी की सारी जो बातें दुनिया वाले कह रहे हैं वो झूठ है। सच पता है क्या है? सच ये है कि उस बच्चे का उस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट ही नहीं आया, किसी ने उसको यही नहीं बताया कि ये सब्जेक्ट एक इंटरेस्टिंग वे में भी पढ़ा जा सकता है, राइट right? अगर मैं आपको बोलूं कि बायोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है, मैं फिजिक्स केमिस्ट्री में उतना ज़्यादा मुझे उतना ज़्यादा नॉलेज नहीं है तो उसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता, उनमें भी बहुत सारे प्रैक्टिकल्स पॉसिबल है, लेकिन मैं अपने अगर सब्जेक्ट की बात करूं बायो की, तो बायो में ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम लोग अपने आसपास से पढ़ सकते हैं। तो क्यों मैं उस रिसोर्स को यूज़ ना करूं? अगर एक प्लांट को लाने में मुझे कितना एफर्ट लगा? बहुत कम लगा। मेरे आसपास बहुत सारे मैदान हैं जहां से मैंने वो प्लांट को, एक प्लांट को उसमें से चूज के चूज करके लाया। कितना टाइम लगा मुझे? आपके आस पड़ोस में भी प्लांट है तो आप भी ये चीज़ अपने घर पे प्रैक्टिस कर सकते हो। तो इसी वजह से मैं ये सब चीज़ें करता हूँ। क्यों करता हूँ? ताकि मैं ये आपको ये बता पाऊँ कि पढ़ाई कैसे की जाती है, पढ़ाई को इंटरेस्टिंग कैसे किया जाता है, पढ़ाई में कैसे इंटरेस्ट डेवलप किया जाता है, राइट। मान लो कि आपने NEET exam दिया, आपका NEET में सिलेक्शन हो गया, आप मेडिकल कॉलेज चले गए, तो आपको क्या लगता है मेडिकल कॉलेज जाके सिर्फ बुक पढ़ोगे तो आप पेशेंट के साथ डील, डील कर सकते हो? कभी नहीं कर सकते, बिल्कुल नहीं कर सकते। सिर्फ बुक पढ़ के कोई डॉक्टर नहीं बन सकता, सिर्फ बुक पढ़ के। आपको बुक्स की भी ज़रूरत होगी, आपको प्रैक्टिकल की भी ज़रूरत होगी। जब तक आप चीज़ों को प्रैक्टिकली नहीं देखोगे, जब तक आप चीज़ों को विजुअलाइज नहीं करोगे, जब तक चीज़ों को आप अंदर नहीं डालोगे अपने, जब तक आप चीज़ों को इमेजिनेशन नहीं कर पाओगे, तब तक कुछ नहीं हो सकता। मैं हमेशा कहता हूँ कि आप कितने अच्छे डॉक्टर बनोगे ये इस पे डिपेंड नहीं करता कि आपका रैंक कितना है, आपका कॉलेज क्या है, नो, ये डिपेंड करता है कि आपका इमेजिनेशन पावर, आपका ऑब्जर्वेशन स्किल कितना अच्छा है। तो वो कहाँ से आएगा? अचानक से आप एमबीबीएस में चले जाओगे और अचानक से वो डेवलप हो जाएगा, ऐसा तो नहीं है। उसको सीखना पड़ेगा, उसके सीखने के लिए टाइम देना पड़ेगा। और वही चीज़ मैं यहाँ पे करने की कोशिश करता हूँ। मैं ये नहीं बोलता हूँ कि ये चीज़ें करने से आपको सिलेक्शन हो जाएगी, नो, मैं ये कहता हूँ कि ये चीज़ें करने से आप इतना तो सीख जाओगे पढ़ाई किया कैसे जाता है। तो आगे जाके आप जो भी करोगे, आप चाहे एमबीबीएस करो, चाहे आप अंडर ग्रेजुएशन करो, चाहे पोस्ट ग्रेजुएशन करो, चाहे पीएचडी करो, चाहे जो भी करो, प्रोफेसर बनो, जो भी करो, आप इतना सीख जाओगे कि पढ़ा कै, मतलब पढ़ाई की कैसी जाती है, इतना आप सीख जाओगे। और मेरा काम एज अ टीचर वही है, आपको ये सिखाना कि पढ़ाई कैसे होता है।
इस मॉर्फोलॉजी वाले चैप्टर में, में ही हम लोग जब आगे बढ़ेंगे तो एंड में बहुत सारे फैमिलीज को डिस्कस करना होता है, जैसे कि पोएसी हो गया, मैलवेसी, सोलेनेसी, फैबेसी। तो ये सब फैमिली को जब हम लोग डिस्कस करते हैं ना, तो उसमें स्टूडेंट को दिक्कत कहाँ आती है, उसमें स्टूडेंट का दिक्कत ये होता है उनका जो फ्लोरल फॉर्मूला होता है और जो फ्लोरल डायग्राम होता है वो याद नहीं रहता। क्यों याद नहीं रहता? इसके दो रीजन है। नंबर वन रीजन, उनमें जो लिखा हुआ होता है वो बहुत सारे स्टूडेंट को पता ही नहीं है कि वो क्या लिखा है। या तो एक हो सकता है कि स्टूडेंट को यही नहीं पता कि गैमोपेटलस क्या है, गैमोपेटलस कंडीशन का मतलब क्या है, या फ्यूज्ड एंथर का मतलब क्या है, वही उनको नहीं पता। तो इसी वजह से वो फ्लोरल डायग्राम या फ्लोरल फॉर्मूला को समझ नहीं पाते। और एक टाइप के ऐसे भी स्टूडेंट होते हैं जिनको ये तो पता है कि गैमोपेटलस का मतलब होता है कि पेटल्स जो है वो फ्यूज्ड हो चुके हैं, या न्यूमरस एंथर या फ्यूज्ड एंथर का मतलब होता है कि एंथर जो है वो स्टाइल में फ्यूज्ड हो चुका है, ये पता है उनको, लेकिन फिर भी मतलब फिर भी उनको याद रखने में या समझने में दिक्कत होती है। क्यों दिक्कत होती है? Because उन्होंने कभी गैमोपेटलस कंडीशन देखा ही नहीं है, कभी उन्होंने फ्यूज्ड एंथर देखा ही नहीं है। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि जो चीज, जो भी चीज आप, जो भी चीज आपके सिलेबस में है वो सब चीज आप देख डालो, नो, ये पॉसिबल नहीं है। लेकिन एटलीस्ट जितना पॉसिबल है उतना तो मैं कोशिश कर ही सकता हूँ ना। अगर मेरे लिए मान लो पॉसिबल है कि मालवेसी फैमिली का जो मैं फ्लोरल फॉर्मूला या फ्लोरल डायग्राम पढ़ा रहा हूँ, तो एक मालवेसी का फ्लावर लेके आके आपको दिखा दूं कि देखो भाई ये इसलिए एक्टिनोमॉर्फिक है या जाइगोमॉर्फिक है, इसी वजह से इसका न्यूमेरस एंथर बोला गया है, इसी वजह से ये गैमोपेटलस है, ये तो मैं बोल सकता हूँ ना, इतना तो मैं कर ही सकता हूँ, इतना तो मैं अपने एंड से एफर्ट दे ही सकता हूँ। हर एक चीज करना पॉसिबल नहीं है, लेकिन जो जो पॉसिबल है वो तो मैं कर ही सकता हूँ। जैसे कि टैप रूट सिस्टम में मैंने टैप रूट सिस्टम को दिखाया कि टैप रूट सिस्टम और फाइब्रस रूट में क्या डिफरेंस है। क्या मैं नहीं दिखाता तो आपको पढ़, मतलब आप पढ़ नहीं पाते? जरूर पढ़ पाते। क्या एग्जाम में एमसीक्यू सॉल्व नहीं कर पाते? जरूर कर पाते। तो मैं ऐसा क्यों कर रहा हूं? मैं ऐसा इसलिए कर रहा हूं ताकि मैं आपको सिखा सकूं कि पढ़ाई की कैसे जाती है। पढ़ाई का मतलब सिर्फ बोर्ड पे आना और एनसीईआरटी को लिखा देना और आपने नोट डाउन कर लिया, ये नहीं है। पढ़ाई का मतलब है आपको समझाना कि ये क्या है, ये इस लाइन का मतलब क्या है, इस लाइन का कॉन्सेप्ट क्या है। अगर इस लाइन के कॉन्सेप्ट को मैं प्रैक्टिकली दिखा सकूं तो देखो ये प्रैक्टिकली ये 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 चीज़ें हैं। जब हम लोग मॉर्फोलॉजी में फ्लोरल डायग्राम और फ्लोरल फॉर्मूला को पढ़ेंगे ना, तो मैं ज़रूर कोशिश करूंगा कि हर एक फैमिली का अगर पॉसिबल नहीं हुआ तो कुछ फैमिली का ही सही मैं फ्लावर लेके आके आपको दिखाऊं कि देखो भाई इसको डिडाइनामस कंडीशन बोलते हैं, इसको एक्टिनोमॉर्फिक बोलते हैं, इसको जाइगोमॉर्फिक बोलते हैं, इसको फ्यूज्ड एंथर बोलते हैं।
इसको एपिपेटलस, इसको गैमोसेपलस, ये सारे कंडीशन बोलते हैं। हर एक चीज को हम लोग डाइसेक्ट करके देखने की कोशिश करेंगे। क्यों करेंगे? इसलिए करेंगे, इससे क्या होगा, इससे हम लोगों का इंटरेस्ट बढ़ेगा, हम लोग ये सीख पाएंगे कि पढ़ाई कैसे की जाती है, राइट। तो एज ए टीचर मेरा काम ये नहीं है कि मैं यहाँ पे आऊँ और सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ाऊँ और चला जाऊँ। मेरा काम है आपको सही नॉलेज प्रोवाइड करना, आपको ये सिखाना कि पढ़ाई कैसे की जाती है। क्योंकि अगर आपने एक बार, अगर मैंने एक बार आपको ये सिखा दिया कि पढ़ाई को मतलब, मतलब पढ़ाई को इंटरेस्टिंग कैसे किया जाता है ना, तो ज़िंदगी भर वो पढ़ाई आपके लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। अगर मैंने एक बार आपको ये सिखा दिया कि पढ़ाई किया कैसे जाता है और आपने वो अच्छे से सीख लिया, तो आप आगे ज़िंदगी में जो भी करोगे, चाहे वो आप डॉक्टर बनो, चाहे आप रिसर्चर बनो, चाहे आप प्रोफेसर बनो, चाहे जो भी बनो, आप best professor, best doctor and best lecturer and best researcher बनोगे। क्यों? क्योंकि आपने ये सीख लिया कि पढ़ाई को, थ्योरी को और प्रैक्टिकल को कैसे एक किया जाता है, कैसे उस चीज़ों को समझा जाता है। लोग बोलते हैं कि बहुत बड़ा सिलेबस है, इतना करने का कुछ टाइम नहीं मिल रहा है, या इतना हम लोग करने जाएंगे तो हमारा सिलेबस छूट जाएगा। ऐसा नहीं होगा। मैं मानता हूँ कि हर एक चीज़ का नहीं कर सकते, लेकिन कुछ तक, कुछ का तो कर ही सकते हैं। और यहाँ पे तो आपका टाइम वेस्ट नहीं हो रहा है, यहाँ पे जो एफर्ट दे रहा हूँ वो मैं दे रहा हूँ, क्योंकि वो जो प्लान लेके आया मैं आया, डिसाइड किया मैंने किया। आपको क्या करना है, आपको सिर्फ लेक्चर के साथ उस चीज़ को देखना है, आपको लेक्चर के साथ उस चीज़ को कंबाइन करके समझना है, that's it. और इस पे मुझे थोड़ा सा टाइम लगता है, मैं ऐसे चीट नहीं कर सकता, ना आपको चीट कर सकता हूँ ना मैं खुद को चीट कर सकता हूँ, राइट। तो एज ए टीचर मेरा बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। मुझे आके सिर्फ लेक्चर देना नहीं होता है, मुझे लेक्चर देना होता है, मुझे चीज़ों को आपको आपके लिए आसान बनाना होता है, चीज़ों को ये भी सिखाना होता है कि पढ़ाई कैसे की जाती है, चीज़ों को इंटरेस्टिंग कैसे बनाया जाता है। ये भी मेरा एज अ टीचर काम है। तो इस काम को करने में मुझे टाइम लगता है। इसी वजह से मैंने NEET 2026 को टारगेट किया, ना कि NEET 2025 को। अगर मैं सिर्फ आता, थ्योरी पढ़ाता, निकल जाता, तो ऑब्वियसली बात है मैं NEET 2025 को ही टारगेट करता। या मेरे पास थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस अगर रह जाता कि चलो मुझे 2-3 साल का एक्सपीरियंस है, तो मैं ज़रूर कोशिश करता। लेकिन ये मेरा फर्स्ट ईयर है एंड मुझे सही से सही चीज़ें अच्छे से, मतलब सलीके से एंड तरीके से सही चीज़ों को आपको डिलीवर करना है, राइट। तो इसी वजह से आ, मैंने NEET 2026 को टारगेट किया, ना कि NEET 2025 को। और एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि सबको लगता है कि आ, NEET के पेपर में इलेवेंथ से फिफ्टी क्वेश्चन आएंगे, ट्वेल्थ से फिफ्टी क्वेश्चन आएंगे, ये सच है। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे प्लस माइनस हो सकता है, लेकिन मोटा मोटा ये आएगा क्वेश्चन। लेकिन हम लोग अगर कॉन्सेप्ट की वेटेज की बात करें ना, कॉन्सेप्ट वाइज वेटेज की बात करें, तो इलेवेंथ का जो वेटेज है कॉन्सेप्ट वाइज वो ज़्यादा है, वो sixty to seventy percent weightage eleventh carry करता है, क्योंकि इलेवेंथ में आपके सब कुछ चैप्टर आ गए, एनिमल किंगडम आ गया, प्लांट किंगडम आ गया, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन आ गया, सेल आ गया, सेल साइकिल आ गया, बायोमोलिक्यूल्स आ गया, प्लांट फिजियोलॉजी, एनिमल फिजियोलॉजी, ये सारे के सारे आपके इलेवेंथ में है और सारे के सारे चैप्टर्स जो है आपके समझने वाले हैं, कॉन्सेप्चुअल है। तो अगर कॉन्सेप्ट के रेस्पेक्ट में जाएंगे तो इलेवेंथ का पोर्शन मेरे हिसाब से सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट कैरी करता है, राइट। तो आ, मैं यही कहूँगा कि अगर आपको इलेवेंथ को रिवाइज़ करना है तो ऑब्वियसली बात है कि आप अगर चाहो तो मेरे वीडियो से कंटिन्यू कर सकते हो। अदरवाइज़ जहाँ बात रही इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों को एक साथ करने की, तो अगेन मैं कहता हूँ I am really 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 very sorry, मैं इलेवेंथ और ट्वेल्थ को एक साथ कंटिन्यू नहीं कर सकता। और ये जो चैनल है ये फुल्ली फोकस्ड है फॉर NEET 2026, ना कि NEET 2025। तो सिलेबस जो खत्म होगा वो NEET 2026 के पहले ही ख़त्म होगा। I hope कि मैंने जो बताया मेरे वीडियो के थ्रू आप समझ पाए होंगे, क्योंकि uh, मैं हर बार ये कहता हूँ कि अगर मुझे uh, सिर्फ आपको पढ़ाना होता तो शायद मैं इलेवन ट्वेल्व ख़त्म कर देता, लेकिन मेरा काम सिर्फ पढ़ाना नहीं है, मुझे मेरा काम है पढ़ाना, पढ़ाने को मतलब जो भी आप पढ़ रहे हो उसको इंटरेस्टिंग बनाना और उसके साथ साथ आपको सही तरीका सिखाना कि कैसे पढ़ाई की जाती है, कैसे चीज़ों को समझा जाता है, कैसे चीज़ों को ऑब्जर्व किया जाता है, कैसे चीज़ों को विजुअलाइज किया जा सकता है, कैसे थ्योरी को और प्रैक्टिकल को साथ में लेके चला जा सकता है। ये भी मेरा काम है एज अ टीचर। तो इसी वजह से आ, मैंने स्टार्टिंग में भी कहा था और अभी भी कहता हूँ कि I am really very sorry कि आपने जो दो क्वेश्चंस या दो जो आपने पूछा था क्वेश्चंस वो मैं फुलफिल नहीं कर पा रहा हूँ। I am really very sorry for that. लेकिन उसके साथ साथ मैं मैं ये भी उम्मीद करूँगा कि मेरा जो मैंने जो कहा थ्रू आउट the video वो आप समझ पाए होंगे और I hope मैं उम्मीद ही कर सकता हूँ कि आप समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। uh, इससे ज़्यादा तो और कुछ नहीं कह सकता। थोड़ा बहुत वीडियो लंबा हो गया, लेकिन uh, ये आपको बताना ज़रूरी था। ये बहुत बार इससे पहले, आपसे पहले भी uh, दो स्टूडेंट थे जो मुझसे क्वेश्चन किया था कि क्या मैं इलेवन ट्वेल्व पढ़ा सकता हूँ दोनों एक साथ, तो मैंने उनको भी कहा था कि ये मेरा फर्स्ट ईयर है तो मैं नहीं कर सकता, क्योंकि देखो मैं अपने तरफ से ऑनेस्ट रहना चाहता हूँ कि मैं ये कह दूँ आके कि हाँ मैं तो बहुत एक्सपीरियंस्ड हूँ और मैं इलेवन ट्वेल्व नहीं कैरी कर रहा हूँ, तो वो तो गलत हो जाएगा ना। तो वो जो सच है वो बताना चाहिए कि भाई देखो ये मेरा फर्स्ट ईयर है, मेरे पास उतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है कि मैं इलेवन ट्वेल्व को दोनों एक साथ ले सकूँ।
राइट। क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं ना, बहुत सारे फैक्टर्स हैं, क्या पढ़ाना है, कितना पढ़ाना है, किस, किस के, मतलब किस, अ, लेक्चर के साथ कौन सा प्रैक्टिकल मर्ज करके हम लोग इसको और बेहतर तरीके से आपको डिलीवर कर सकें, ये भी सारे फैक्टर्स आ जाते हैं ना। सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ाना होता तो, तो मैं इलेवन ट्वेल्थ तो छः महीने में ख़त्म कर दूँ, मैं आऊँ और लिखाऊँ और निकल जाऊँ। सिर्फ मेरा काम वो नहीं है, वो तो फिर मैं तो चीट कर रहा हूँ आपके साथ और मेरे साथ, राइट। मेरा काम है कॉन्सेप्ट को बताना, हर एक चीज़ को लिंक करके आपको दिखाना, सिखाना चीज़ों को, राइट। तभी आपका जो नॉलेज है वो फुलफिल हो पाएगा, राइट। तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो गया, I am really very sorry for that, लेकिन ये चीज़ें क्लियर करना या बताना ज़रूरी था, क्योंकि मैं अपनी तरफ से बहुत ज़्यादा अपने स्टूडेंट के लिए बहुत ज़्यादा जेन्युइन रहना चाहता हूँ, राइट। क्योंकि मैं ऐसा कोई भी चीज़ें नहीं बताना चाहता हूँ जो मुझे नहीं आता या मैं नहीं कर सकता। तो मैं हमेशा अपने स्टूडेंट के सामने जेन्युइन रहना चाहता हूँ कि देखो भाई कि मेरा एक्सपीरियंस नहीं है तो मैं दोनों को एक साथ कंटिन्यू नहीं कर सकता, ये सच है। और मुझे अगर चीज़ों को सलीके से, तरीके से, अच्छे से पढ़ाना है, प्रैक्टिकल और थ्योरी को मर्ज करके सिखाना है, कॉन्सेप्ट को बताना है, तो मुझे दो साल की टाइम की ज़रूरत है, ये सच है। और मैं हमेशा अपने स्टूडेंट के सामने जेन्युइन ही रहना चाहता हूँ। तो आई होप कि मैं जो कहना चाहता था आप समझ पाए होंगे। Wish you all the very best for your future. और फिर भी फिर से मैं एक और बार कहता हूँ कि आपका जो कमेंट्स था वो मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत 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 ज़्यादा अच्छा लगा, uh, <clears throat> uh, बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। आपने जो भी कमेंट किया uh, <clears throat> मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा ऑनेस्टली। लाइक मेरा जो बहुत सारे डाउट्स थे ना जब मैंने स्टार्ट किया था चैनल, वो सारे डाउट्स मतलब पूरा तो नहीं क्लियर हुआ, लेकिन मतलब थोड़ा बहुत कॉन्फिडेंस मिला मुझे कि हाँ यार मैं जो कर रहा हूँ वो सही डायरेक्शन में चल रहा है अब तक। तो आज का वीडियो यहाँ तक रखते हैं, कल फिर मिलेंगे बोर्ड वर्क में। I hope you like this video and bye.